दोस्तों ये कहानी है कैसे लड़के की जो की पड़ाई में एवरेश था दिन पर दोसक्सा टाइम पास खरना, मुबाईल चलाते रहना उसकी आदत थी घर पर उसकी मां की तबियत भी ठीक नहीं रहती थी और वो ठहरे गरीब परिवार से और घर की हालत बस से वद्दर थी यानि अगर कोई मेमन आ भी जाए तो उसके बेठाने तक की जगा वहाँ नहीं होती थी एक बार उसका दोस्त उसे बुलाने के लिए आया कि चल कहीं चलते हैं तो वो दोस्त पहली बार उसके घर पर आया था तो घर के हालत को दिकर दंग रहे गया तो उसने पूछा क्या तू यहाँ पर रहता है बोले हां मैं यहाँ पर रहता हूँ क्या यह तेरा घर है बोला हां यह मेरा घर है भई बोला तू ऐसे हालत तुम्हें रहता है वो बोला हाँ मैं इसे हाला तुमें ही रहता हूँ क्यों क्या हुआ थोरी दिर तक तो उसका दोस्त चुप बेटा रहा लेकिन फिर वो बोला वाँ वाँ मेरे दोस्त वाँ तेरी घर की हाला बस से बत्तर है मा घर पर बीमार पड़ी हुई है पापा दिन रात काम करके थोरा सफेसर जुठा पाते है और उससे घर खर्च चलाते है दिन बढ़ दोस्त खसा टाइम पास करता है तुझे अपने करियर की कोई चिंदा नहीं और तेरे घर के आलाद बस से बत्तर हो चुकी है तो एक बात बता किसको दोखा दे रहा है अपने आपको, अपने माबापको किसको दोखा दे रहा है उसके दोस्तों ने कहा तू चल मेरे साथ वो बला कहां चलना है, नहीं तू चल मेरे साथ तो उसका दोस्तों से वहां ले गया जहांपर उसके पापा काम करते थे उसके पापा एक फैक्टरी में मजदूर थे वो वहाँ पर बेठे वे थे बच्छीने से तर बतर होकर हालत बस से बतर हो चुकी थी शरीर में पेन हो रहा था और उनके पास में उनीकी फेक्टरी का एक मज़़ूर और बेटा था और वो उनसे कुछ कह रहे थे और वो कह रहे थे कि यार मेरी पतनी घर पर बीमार है इलाज कराने के लिए पेसे भी नहीं है मैं दिन रात मेनत करके सिर्फ दो वक्त की रोटी चुटा पाता हूँ और उससे सिर्फ घर का खर्च चलता है और कहीं पेसा बच ही नहीं पाता अभी तो बेटे के स्कुल की फिज भी भरनी है यार इससे बेटर तो मोत ही है जिन्दगी दुक का दुसरा नाम बन जुकिये मैं तंग आ चुका हूँ इस जिन्दगी से अब तो सिर्फ मेरा बेटा ही मेरी आखरी उम्मीद है उसके पापा कहे रहे थे कि देखना एक दिन मेरा बेटा इससे भी बड़ी फेक्टरी का मालिक बनेगा वो लड़का और उसका दोस्त दोनों उस चीज़ को देख रहे थे और पूरे गोर से सुन रहे थे तब ही उसके दोस्त ने कहा देख, देख कैसे जीते हैं तेरे पापा तेरे पापा तेरसे कितनी उम्मीद लगायों बिठे हैं देख ज़रा एक बार लेकिन क्या तुजे लगता है कि इस थरसे तुँनकी उम्मीदों पर खरा उतर पाएगा एक बार तो अपने पापा की हालत को देख कि केसे जीते हैं और एक बार तो अपनी हालत को देख कि तु केसे जीता है वो दो कोड़ी का मुबाइल तेरे पापा से पढ़ करें वो दो कोड़ी की लड़किया जो जिन्दगी में सिर्फ कुछ पलों के लिए आती है और फिर चली जाती है वो तेरे पापा से पढ़ करें वाह मेरे दोस्त वाह यह तो सिर्फ कुछ दिनों के लिए आई की और फिर चली जाएगी अरे बदल अपने हालातों को यह सब देखकर और यह सब सुनकर उस लड़के के खून के आसो टपक गए और उसने उसी वक्त निश्य किया कि जिस फेक्टरी में मेरे पापा काम करते हैं आने वाले पांस साल के अंदर अंदर इससे भी बड़ी फेक्टरी का में मालिक बन कर दिखाऊंगा और उसके अंदर से चीख उठी थी कि मुझे एक कमपनी का मालिक बना है एक बहुत बड़ी कमपनी का मालिक बना है नोकर नहीं बना है और जैसे ही उसके अंदर से ये चीख निकली, वो तिन के लगा तारत अतरस गंटे पढ़ने लगा, उसके दिमाग में सिर्फ एक ही लक्ष, कि एक बहुत बड़ी कंपनी का मुझे मालिक बनना है, और उसके लिए मुझे क्या करना होगा, उसके लिए मुझे पढ़ना होगा, और मैं पढ़ूंगा, कोई माई का लाल इसा नहीं है, जो मुझे रोख सकता है पढ़ने से, और आखरी के सिर्फ एक महीने में पढ़कर, पुरे स्टेट में टॉप करकर दिखाया, सब लोग हैरान हो गए, कि ये कैसे हो गया, सब की आंके फटी की फटी रह गई, सब वो काम करते हैं, उससे भी बड़ी फेक्टरी का एक दिम में मालिक बन कर दिखाऊं, सिर्फ इसी सपने को लेकर में इतना पढ़ पाया, और अपने प्रदेश में फस्ट आप आया, दोस्तों हो सकता है, कि आप इस कहानी की शुरुवती पार्ट को अपने आप से रिलेट क पाऊ, इंडिया में मेकजिमम लोग या तो मिडिल क्लास फेमली से बिलॉं करते हैं, या फिर पूर फेमली से बिलॉं करते हैं, हर बच्चे को वपा बहुती संगर्श करके उसे पढ़ाते हैं, हो सकता है आपके घर की भी यही हालत हो, उस कहानी में उस लडगे ने रियाल झीडिकव करते हो किया आप अपने सच को देख पाते हो है अपने हालतों को देख tôок पने आपको देख पाते हो कि आप क्या कर रहे हो और आपको क्या करना जाहिए वह लड़का तो बौ Southern पड़ी कंपनी का माली भी बन गया लेकिन क्या ग्यारंटी है कि आप भी अपने पापा के सपनों को सच कर पाओ क्या ग्यारंटी है कि आप भी अपने हालातों को बदल पाओ ग्यारंटी है मेरे दोस्त ग्यारंटी है जब आपके अंदर से एक चीक उठकर आए आपके अंदर के सारे सपनों को सच करना है जिस दिन आपके अंदर से ये आवाज आ गई उस दिन से एक बात तो तई है कि आप अपने हालातों को बदल दोगे अपने माबाप के सारे सपनों को सच कर दोगे बस जरुवत है तो एक अंदर से आवाज की दोस्तों बहाने बनाने से कुछ नही तो हमेशा हमें सिर्फ एक इची सुनने को मिलती है कि पढ़ने वाले के लिए कुछ भी टफ नहीं है और दोस्तों जिंदगी का भी यही वसूले करने वाला कुछ भी कर जाएगा और जो ना करने वाला है न वो छोटी सी मुसीबत आने पर रुख जाएगा बहाने बनाने में उसका कोई रिकोर्ट नहीं उसे दिन भर आला साते रहेंगे उसके अंदर की एनरजी बाहर उठी नहीं पाएगी